Hi guys, welcome back. आज मैं आप लोगों के लिए लाया हूँ 2016 में released the autopsy of Jane Doe. ये एक supernatural horror movie है और ये मूवी मुझे काफ़ी पसंद है। इस मूवी को इंडोर शूट किया गया था और काफ़ी लो बजट में बनाया गया था, फिर भी Box office में ये मूवी सुपर हिट रही थी। इस मूवी में स्पेशल इफेक्ट्स बहुत ही कम डाले गए हैं, पर Director और एक्टर्स ने मिलकर इसे एक मास्टरपीस बनाया है। IMDb पे रेटिंग है 6.8 आउट ऑफ 10, रोटेन टोमेटोज पे 86% और मेटाक्रिटिक पे 65%। Now let's start the explanation. Movie शुरू होता है एक क्राइम सीन से, जहां पुलिस को कुछ लोगों की लाशें मिलती है। साथ ही उन्हें एक अज्ञात लड़की का लाश भी मिलता है। इस लड़की के बॉडी पे चोट के एक भी निशान नहीं थे, पर बाकी डेड बॉडीज को देखकर लग रहा था कि उन्हें बहुत ही बेरहमी से मारा गया है। इन्वेस्टिगेट करने पर पुलिस को पता चलता है इस घर में ना कोई चोरी हुई है, ना कोई घर के दरवाजे तोड़कर अंदर आया है, बल्कि इस घर के लोग ही दरवाजे तोड़कर बाहर जाने की कोशिश कर रहे थे। इसका मतलब घर के अंदर उनके साथ ऐसा कुछ हादसा हुआ होगा जिसके कारण वो लोग भागने की कोशिश किए, पर भाग नहीं पाए और आखिर में मारे गए। शेरिफ इस लाश को जेन डो नाम से बुलाने लगते हैं और इसे ऑटोप्सी यानी पोस्टमार्टम के लिए भेज देते हैं। अगले सीन में हम लोग टॉमी और ऑस्टिन नाम के बाप और बेटे को एक जली हुई लाश की पोस्टमार्टम करते हुए देख पाते हैं। ये दोनों प्रोफेशनल कॉरोनर थे, यानी कि इनका पेशा पोस्टमार्टम करने का था। काम खत्म करके ऑस्टिन अपनी गर्लफ्रेंड एमा के साथ डेट पे जाने वाला था, लेकिन उसकी गर्लफ्रेंड एक लाश को देखने की जिद करने लगती है। ऑस्टिन पहले तो मना करता है, पर टॉमी के बोलने पर वो राजी हो जाता है। टॉमी कहता है एमा किसी भी एक लाश को देख सकती है। अब एमा जिस लाश को देखना चाहती है उसके पैर में एक घंटी बंधी हुई थी। एमा इसका रीजन पूछती है तो टॉमी कहता है पुराने ज़माने में ये पता नहीं चलता था कि कोई इंसान सच में मर चुका है या फिर वो कोमा में है। तो अगर कोई इंसान सच में जिंदा है तो वो हिलेगा और उसके हिलने से वो घंटी बजेगी, जिससे उन्हें पता चल जाएगा। प्रेजेंट डेज में कोई इसे फॉलो नहीं करता, पर टॉमी एक पुराने सोच रखने वाले इंसान थे, इसलिए वो अब भी इसे फॉलो कर रहे थे। इसके बाद ऑस्टिन एमा को लेके जाने ही वाला था कि तभी शेरिफ जेन डो की बॉडी को लेके वहां आ जाते हैं। ऑस्टिन को लगता है जेन डो की ऑटोप्सी करने में उसे टॉमी की मदद करनी चाहिए, इसलिए वो एमा को 11 बजे के बाद मिलने बुलाता है। वो प्रॉमिस करता है कि वो लोग लेट नाइट शो देखने जाएंगे। एमा मान जाती है और ऑस्टिन अपने पिता की मदद करने में लग जाता है। शेरिफ बताते हैं जेन डो की मौत को लेकर वो लोग कंफ्यूज हैं, ऊपर से मीडिया प्रेशर बना के रखी है, इसलिए कल सुबह तक उन्हें ऑटोप्सी रिपोर्ट चाहिए। अब जब ये दोनों मिलके ऑटोप्सी शुरू करते हैं तब ये लोग भी कंफ्यूज हो जाते हैं, क्योंकि जेन डो की बॉडी में बाहर से कोई भी चोट के निशान नहीं थे, पर उसकी रिस्ट और एंकल की हड्डी टूटी हुई थी। ऑस्टिन देखता है जेन डो की कमर उसके बॉडी के कंपैरिजन में काफ़ी पतली है, जो कि नॉर्मल नहीं है। तब टॉमी बताते हैं ऐसा फिगर कई सौ साल पहले हुआ करता था, जब लड़कियां होल लाइफ कॉर्सेट पहना करती थी, जिससे उनकी कमर एकदम पतली हो जाती थी। इसी के साथ जेन डो की जीभ कटी हुई थी और एक मोलर टूथ भी गायब थी।
टॉमी जब उसके बॉडी को चीरने लगता है तब तेजी से उससे खून निकलने लगती है, जो एक मरे हुए इंसान के साथ होना इम्पॉसिबल है। ऊपर से उसके हार्ट, लंग्स और अंदर के बॉडी पार्ट्स एकदम जले हुए थे, जैसे उसका कोई थर्ड डिग्री बर्न हुआ हो, पर बाहर से एक भी निशान नहीं थे। उसके बॉडी के इनर पार्ट्स में बहुत सारे कट्स और बर्न के निशान थे, जो देख के लग रहा था कोई उसके बॉडी को अंदर से चोट पहुंचाया है। इस लाश को देखकर लग रहा था कि इसकी मौत रिसेंटली हुई है, पर इसकी आइस क्लाउडली हो चुकी थी, जो मरने की कई सालों बाद होती है। टॉमी को जेन डो की पेट से जिम्सन वीड प्लांट का एक फ्लावर मिलता है, जो इंसानों को पैरालाइज करने के लिए यूज होता है, लेकिन ये प्लांट यहाँ नहीं मिलता, यूजुअली ये नॉर्थ में मिलता है। इसी दौरान रेडियो अपने आप स्टेशन चेंज करने लगती है और वो एक पर्टिकुलर सॉन्ग पे आके रुक रही थी, and the song is open up your heart and let the sunshine in. Austin को लगता है कि हॉलवे में कोई खड़ा है और जब वो चेक करने जाता है तो उसे एयरवेंट के अंदर उसका कैट स्टैनली जख्मी हालत में मिलता है। स्टैनली बहुत ही दर्द में था, जिससे मुक्ति देने के लिए टॉमी उसका गर्दन मरोड़कर उसे मार देते हैं, फिर उसे जला देते हैं। इस इंसिडेंट से टॉमी बहुत ही अपसेट थे, क्योंकि स्टैनली उनकी वाइफ का आखिरी निशानी था। इसी दौरान रेडियो पे न्यूज़ आती है कि उनके एरिया में आज रात भयानक तूफान आने वाली है। ऑस्टिन उसके पिता को बोलता है कि बाकी के ऑटोप्सी वो कल सुबह पूरा करेंगे, पर टॉमी कहता है ये काम उसे आज रात ही खत्म करना है। तो ऑटोप्सी में आगे बढ़ने पर उन्हें जेन डो की मिसिंग मोलर टूथ एक कपड़े में लिपटी हुई उसके पेट में से मिलती है और उस कपड़े में कुछ रोमन न्यूमेरल्स, लेटर्स और एक अजीब सा डायग्राम बना हुआ था। इसके बाद टॉमी जब उसके स्किन को उसके बॉडी से अलग करते हैं तो ठीक वैसा ही नंबर्स, लेटर्स और डायग्राम वहाँ भी बने हुए थे। इस स्किन को देखकर लग रहा था कि कोई उस पर ब्लैक मैजिक किया है, पर ये दोनों ये सोच के हैरान थे कि कोई आखिर कैसे स्किन के अंदर लिख सकता है। तभी सडनली उस कमरे की सारी लाइट्स एक्सप्लोड हो जाती है और पूरी बिल्डिंग की इलेक्ट्रिसिटी चली जाती है। मोबाइल का टॉर्च ऑन करने पर वो देखते हैं सारी डेड बॉडीज की ड्रॉयर्स खुली हुई है और वो सब गायब है। ये देखकर वो दोनों बहुत ही डर जाते हैं और यहाँ से भागने लगते हैं। इसी दौरान जनरेटर ऑन होके इमरजेंसी लाइट्स जल जाती है, पर लिफ्ट तब भी काम नहीं कर रही थी और एग्जिट डोर तूफान में एक पेड़ के गिरने से ब्लॉक हो गई थी। तूफान के कारण से मोबाइल का नेटवर्क भी नहीं था, तो ये दोनों टॉमी के ऑफिस में जाते हैं लैंडलाइन को यूज़ करने के लिए। टॉमी शेरिफ को कॉल करते हैं पर अनफॉर्चुनेटली कॉल डिस्कनेक्ट हो जाता है। इसके बाद टॉमी वॉशरूम जाते हैं और एक अदृश्य शक्ति उन पे जोरदार हमला कर देती है। ऑस्टिन किसी भी तरह दरवाजा तोड़ के उन्हें बचाता है। अब ये दोनों समझ चुके थे कि ये सब जेन डो की वजह से ही हो रहा है, तो वो वापस ऑटोप्सी वाले कमरे में जाते हैं उसे जलाने के लिए। लेकिन जैसे ही वो उस कमरे में पहुंचते हैं उसका दरवाज़ा अपने आप बंद हो जाता है। ऑस्टिन एक कुल्हाड़ी से दरवाजे को तोड़ने की कोशिश करता है और उसके होल के थ्रू उन्हें उस मॉर्ग के एक मिसिंग डेड बॉडी दिखाई देता है। ऑस्टिन अब एक सेकंड भी देरी नहीं करता, ऑटोप्सी टेबल पे ही उसके ऊपर पेट्रोल डालने लगते हैं और टॉमी आग लगा देते हैं। लेकिन ये आग पूरे कमरे में फैल जाती है, जिससे उनका कैमरा और ऑटोप्सी के दौरान खींचे हुए सारे फोटोज जलने लगते हैं।
फाइनली उन्हें इस आग को बुझाना ही पड़ता है, पर वो देखते हैं रूम की सारी चीजें तो जल चुकी है, पर जेन डो की बॉडी थोड़ी सी भी नहीं जली है। तभी अचानक टॉमी को लिफ्ट की आवाज़ सुनाई देती है और वो दोनों लिफ्ट की तरफ भागते हैं। लिफ्ट में अब पावर आ चुकी थी, लेकिन लिफ्ट का दरवाज़ा बंद नहीं हो रहा था और पावर भी फिर से चली जाती है। तब उन्हें लिफ्ट के बाहर से बेल की आवाज़ सुनाई देती है, वही बेल जो टॉमी डेड बॉडीज के पैर में बांधता है। टॉमी एक डेड बॉडी को उनकी तरफ बढ़ते हुए देख पाते हैं। वो हड़बड़ी में एक कुल्हाड़ी से उस पर हमला कर देते हैं, पर ऑस्टिन बाहर आके देखता है ये कोई डेड बॉडी नहीं बल्कि उसकी गर्लफ्रेंड एमा थी। ऑस्टिन एमा को 11 बजे के बाद आने बोला था, इसलिए वो उसे ढूंढते हुए यहाँ आई थी। एमा मर चुकी थी और ऑस्टिन इस हादसे को देखकर बहुत ही रोता है। ये दोनों अब समझ चुके थे कि जेन डो उन्हें भी मार डालेगी, इसलिए ऑस्टिन टॉमी को वापस ऑटोप्सी वाले कमरे में जाने के लिए बोलता है ताकि उन्हें जेन डो की मौत के बारे में और भी कुछ पता चल सके। ऑटोप्सी वाले कमरे में जाते टाइम कॉरिडोर में मौत के बाकी डेड बॉडीज टॉमी पे हमला कर देते हैं। इस हमले में टॉमी के इनर बॉडी पार्ट्स में काफी चोट पहुंचती है। ऑस्टिन किसी भी तरह टॉमी को उठा के उस कमरे तक ले जाता है, दरवाजे को लॉक कर देता है। अब ऑटोप्सी के फाइनल स्टेज में वो लोग जेन डो की ब्रेन सेल को एग्जामिन करते हैं। वो देखते हैं उसकी ब्रेन सेल्स अभी भी एक्टिव है, दैट मीन्स वो अभी भी जिंदा है। लेकिन ये कैसे हो सकता है, क्योंकि कोई इंसान मरते ही उनके ब्रेन सेल्स भी डेड हो जाता है। उसके पेट में मिली उस कपड़े को फिर से एग्जामिन करने पर उन्हें वहाँ लेविटिकस ट्वेंटी कोलोन ट्वेंटी सेवन का रेफरेंस मिलता है। ये बाइबल के अंदर एक चैप्टर है जिसमें विचेस को कंडेम करने के बारे में लिखा है। यहाँ पे ईयर 1693 के बारे में लिखा था जब नॉर्थ में सलीम विच ट्रायल्स चला करती थी। टॉमी को लगता है सलीम अथॉरिटीज वालों ने विच को पनिश करते टाइम गलती से इस इनोसेंट लड़की को भी पनिश कर दिया था। इसके फलस्वरूप ये लड़की एक विच में ट्रांसफॉर्म हो गई है और वो अब रिवेंज चाहती है। दैट मीन्स ये बॉडी 1693 से इसी हाल में है जो एक विच है और वो सबको वो ही दर्द देना चाहती है जो उसे मिली थी। अब क्योंकि इन लोगों ने जेन डो की बॉडी को एकदम चीर दिया था, इसलिए जेन डो भी उनके शरीर पे ऐसे ही जख्म देगी। टॉमी फौरन जेन डो से कहते हैं कि वो उसे मार दे पर ऑस्टिन को छोड़ दे। ये बोलते ही टॉमी की रिस्ट और एंकल बोन ठीक उसी तरह से टूटने लगती है जैसे जेन डो की टूटी थी। फिर उनके बॉडी में वही चोट आने लगते हैं जो उन्होंने जेन डो को ऑटोप्सी के दौरान पहुंचाया था। इसी के साथ जेन डो की बॉडी अपने आप ही हील होने लगती है। टॉमी को बहुत दर्द हो रहा था, इसलिए वो ऑस्टिन को उन्हें मार देने बोलते हैं। ऑस्टिन रोते रोते उन्हें मार देता है। टॉमी के मरते ही इलेक्ट्रिसिटी वापस आ जाती है। डेड बॉडीज के ड्रॉयर्स भी फिर से लॉक हो जाता है। सब कुछ पहले जैसा एकदम नॉर्मल हो चुका था। तब ऑस्टिन को शेरिफ की आवाज़ सुनाई देती है। शेरिफ आए हैं उन्हें रेस्क्यू करने के लिए। शेरिफ उसे एग्जिट डोर खोलने के लिए बोलते हैं, पर वो खोल नहीं पाता और इसी के साथ शेरिफ की वॉइस बदलने लगती है और वो भी वो ही गाना गाते हैं, open up your heart and let the sunshine in.
ऑस्टिन समझ चुका था ये शेरिफ नहीं है, ये सब जेन डो ही कर रही है और तभी उसे टॉमी की लाश दिखाई देती है। इससे वो चौंक जाता है और नीचे गिरने से मारा जाता है। अगले सुबह शेरिफ आते हैं और वो इस बार भी कंफ्यूज थे क्योंकि ये क्राइम सीन भी बिल्कुल मूवी की पहली क्राइम सीन की तरह था। यहाँ भी तीन लाशों को देखकर लग रहा था कि इन्हें बेरहमी से मारा गया है, पर जेन डो की बॉडी में एक भी खरोच नहीं थी, मानो उसकी ऑटोप्सी शुरू ही नहीं हुई थी। जेन डो इन तीनों को मारकर बिल्कुल ठीक हो चुकी थी। देन उसे वर्जीनिया कॉमनवेल्थ यूनिवर्सिटी की हॉस्पिटल में भेज दिया जाता है, जहां एम्बुलेंस के रेडियो में भी वो ही गाना चल रहा था, open up your heart and let the sunshine in. फिर कैमरा जेन डो की पैर के तरफ जाता है जहां उसकी उंगली हिलती है। मूवी यहीं पे खत्म हो जाती है। तो गाइस ये था the autopsy of jane doe movie का हिंदी एक्सप्लेनेशन। आप लोगों को ये मूवी एक बार तो ज़रूर देखनी चाहिए, मुझे तो ये बहुत पसंद आई। आई होप आप लोगों को ये वीडियो भी पसंद आया होगा। तो आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलेंगे और एक वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय।